Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 2nd of April 2021. तो गाइस आज है तारीख 2 अप्रैल 2021 और है फ्राइडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वो इसी चैनल का लिंक है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करें। नाउ आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है ग्रीस को, कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड ये ग्रीस, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो ये आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल, बोला गया है no interest cut on small saving. तो ये आर्टिकल कल भी आया था। देखो कल क्या हुआ था, गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिया, अनाउंस कर दिया था कि जितने भी स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं उन सब के अंदर जो आप लोग इन्वेस्ट करते हो और बदले में आपको जो इंटरेस्ट रेट मिलता है, ब्याज मिलता है, अब वो इंटरेस्ट रेट को गवर्नमेंट कट डाउन कर देगी। ये कल आर्टिकल आया था, ठीक है। हमने काफ़ी सारी स्कीम्स के बारे में भी डिस्कस किया था, जैसा कि आप लोग को मालूम होगा national saving certificate, senior citizen saving scheme, public provident fund scheme, इन सभी के अंदर जो भी आप पैसा डालोगे उसके बदले में आपको इंटरेस्ट मिलेगा, गवर्नमेंट इंटरेस्ट देगी। इंटरेस्ट को कट डाउन करने की बात बोली गई थी कि ब्याज अब आपको कम मिलेगा, लेकिन अब यहाँ पर आप देख सकते हो बोला यह गया है इस डिसीजन को विड्रॉ कर लिया गया है, यानी कि जो पहले इंटरेस्ट मिल रहा था आपको वो वैसा ही मिलने वाला है। अब यहाँ पर कोई बदलाव नहीं हो रहा। सेंटर ने जो भी थर्टी फर्स्ट मार्च को ऑर्डर दिया था उसको विड्रॉ कर लिया गया है। ओके, I hope आप लोग को यहाँ पर ये क्लियर हुआ है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ आएंगे। ये है सेकंड आर्टिकल, बात करता है पाकिस्तान ने फ्रीज कर दिया है plan to allow imports from India. देखो क्या हुआ था, परसों पाकिस्तान ने भी कोई बातचीत करी और अनाउंस कर दिया था कि जो पाकिस्तान है वो भारत से कॉटन और शुगर को इंपोर्ट करेगा। लेकिन उसके बाद आप देख पाओगे एक ही दिन बाद क्या हुआ, पलट गए। एक दिन बाद क्या बोला इन्होंने कि ये जो रिलेशन है यानी व्यापार है ये नॉर्मल कब होगा, जब इंडिया जो कश्मीर वाला इशू है उसको रिजॉल्व करेगा। यानी हम लोग जब आर्टिकल आप कह सकते हो 370 और 35 ए को रिस्टोर करेंगे तब जाकर ये लोग ट्रेड करेंगे, ऐसा यहाँ पर बोला गया है, ठीक है, इनके द्वारा। तो ये मतलब कि जो पहले इनके द्वारा बोला गया था वापस से यहाँ पर रूट यू टर्न ले लिया गया है। मतलब जो ये पहले ट्रेड करने वाले थे, वो तब करेंगे जब हम आर्टिकल 370 को रिस्टोर करेंगे, 35 ए को रिस्टोर करेंगे। चलो देखते हैं कब तक यहाँ पर ये सारी चीज़ें चलने वाली हैं। ओके, नाउ उसके बाद आता है नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपके वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। दादा साहेब फाल्के अवार्ड का अनाउंसमेंट कर दिया गया है और वो किनको दिया जाएगा, वो है रजनीकांत जी। अब यहाँ पर इनके लिए यह अनाउंसमेंट कर दिया गया है, आपको ध्यान रखना है। आप कह सकते हो एक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, स्क्रीन राइटर हैं, है ना। और उसके बाद आप कह सकते हो यहाँ पर बोला गया जो भी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं प्रकाश प्रकाश जावड़ेकर जी, इन्होंने बोला लगभग 50 साल इन्होंने काफ़ी हद तक अपनी एक बहुत बड़ी पहचान बनाई है और रूल करा है पूरे के पूरे फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर। तो उसी की वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो मिलियंस ऑफ लोगों के दिल में उन्होंने जगह बनाई है। दैट इज़ वाई यहाँ पर ये अवार्ड का अनाउंसमेंट किया गया है। नाउ ये जो दादा फाल्के साहब ये अवार्ड है, आप देख पाओगे इसको इंस्टीट्यूट करा गया था, लाया गया था 1969 में। ये अवार्ड एक हाईएस्ट ऑनर है for an artist in a Indian cinema. Indian cinema के लिए यहाँ पर ये अवार्ड दिया जाता है। ओके, इसको क्लियर कर लेना, ये आपके आर्ट एंड कल्चर के अवार्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है जीएसटी के बारे में, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। अब जो ये कलेक्शन है गुड्स एंड सर्विस टैक्स का मार्च का, ठीक है, कौन सा मार्च का, ये कलेक्शन ये बताता है कि कितना कलेक्ट हुआ है, one lakh twenty three thousand nine hundred and two crore, यानी एक लाख करोड़ से ऊपर जो है यहाँ पर एक कलेक्शन हुआ है, और ऐसा हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला। और देखो ये जो ये भी बोला गया कि लगभग छः महीने हो चुके हैं, छः महीने से लगातार जो रेवेन्यू हो रहा है जीएसटी से वो एक लाख करोड़ रुपए से ऊपर ही पहुंच रहा है हर महीने, जो कि बढ़िया है। यही हमारा गोल भी था कि हम लोग को हर महीने वन लाख करोड़ से प्लस चाहिए जीएसटी का जो रेवेन्यू है। लेकिन बीच में बहुत ज़्यादा डाउन हो गया था, आप लोग को मालूम होगा कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई, लॉकडाउन लगा, तो जीएसटी का जो रेवेन्यू था वो सिक्सटी थाउजेंड के आसपास बहुत तेज़ी से जो है रेवेन्यू डाउन चला गया था, ठीक है। अब यहाँ पर फाइनली जो रेवेन्यू है वो छठे महीने में आप कह सकते हो लगातार ग्रो करता हुआ नज़र आ रहा है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे एक छोटा सा अपडेशन दिया हुआ है कि जो दिल्ली है वहाँ पर आप देख पाओगे नए नए कोविड के केसेस निकल रहे हैं और बहुत सारी डेथ भी हो रही हैं, ठीक है। इन सब चीज़ों को देखते हुए आपको अपनी प्रोटेक्शन रखनी है, आप अपना ख्याल रखो, मास्क यूज़ करो, सैनिटाइज़र यूज़ करो, दूर रहो अभी लोगों से, ठीक है। अभी आपको डिस्टेंस बना के रखना चाहिए क्योंकि हम देख पा रहे हैं ये जो इंडिया के अंदर सेकेंड वेव आ रहा है काफ़ी खतरनाक हो रहा है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये क्रिएट कर रहा है। नाउ आगे बढ़ते हैं। नाउ यहाँ पे आप एक छोटा सा आर्टिकल देख पाओगे, चेन्नई को डायरेक्टली एयर लिंक बनाया, मतलब एयर से कनेक्ट करा जा रहा है पेरिस के साथ, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, एयर इंडिया बेसिकली चलाई जाएगी, एयर इंडिया जो है कनेक्ट करेगा इन दोनों की कैपिटल्स को, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है अब कौन सा एयरक्राफ्ट है, ये Boeing 787 Dreamliner aircraft होगा जो कि चेन्नई से डायरेक्ट कनेक्ट करेगा पेरिस को। ओके, यहाँ पे एक छोटा सा अपडेशन था, आई होप आप लोग को यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए इसके बारे में।
Now page number nine के ऊपर आएंगे तो यहाँ पर एक आर्टिकल आता है, ये वाला बात करता है। नाउ यहाँ पे क्या हुआ, हाल ही में बिम्स्टेक की मीटिंग हुई थी वर्चुअली, ठीक है, वर्चुअली हुई थी, आप कह सकते हो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पर ये मीटिंग हुई थी। अब यहाँ पर मीटिंग के अंदर क्या डिसाइड किया गया, जो भी यहाँ पे मेंबर्स हैं बिम्स्टेक के वो सब वर्क करेंगे क्लोजली। आज के टाइम पर देखें सिक्योरिटी कॉपरेशन को लेकर काम करने वाले हैं, जैसे कि काउंटर टेररिज्म, जैसे आतंकवाद से लड़ने के लिए इंटेलिजेंस को शेयर करेंगे, और कह सकते हो जो कोस्टल सिक्योरिटी है उसके ऊपर ध्यान दिया जाएगा, साइबर सिक्योरिटी के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। ये सब बातें रखी गई थी हमारे, आप कह सकते हो जो फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, उनके द्वारा, ठीक है। और जो थर्सडे में ये मीटिंग हुई है ये सेवनटीन्थ बिम्स्टेक का मिनिस्ट्रियल था और यहाँ पर आप कह सकते हो इसको चेयर किया था श्रीलंका ने। नाउ यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़, अब देखो मीटिंग हुई है मामूली सी बात है, नहीं, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है वो है बिम्स्टेक से रिलेटेड, ठीक है। ये काफ़ी इसके बारे में जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। तो बिम्स्टेक कैसे बना, चलो हम इसको देखेंगे। तो बिम्स्टेक की पहली बात तो फुल फॉर्म क्या है, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. पहले इसका नाम कुछ और हुआ करता था। चलो यहाँ पे अब आपको देखो मज़ा आने वाला है। देखो यहाँ पे मैंने आपको नाम बता दिया बिम्स्टेक का। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, seven nation of South Asia and South East Asia है, इसके अंदर सात नेशन है और आप देख पाओगे कम से कम 1.5 बिलियन पीपल हैं इसके अंदर। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट इसका 3.5 ट्रिलियन का है, ये 2018 का डेटा है। आज के टाइम पर कौन कौन से मेंबर्स हैं इसके, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड, ठीक है। ये जो कंट्रीज़ हैं जो कि डिपेंडेंट हैं बे ऑफ बंगाल पर, ठीक है, उसी की वजह से यहाँ पर बिम्स्टेक का नाम बाद में रखा गया। नाउ अगर हम बात करें इसका जो परमानेंट सेक्रेटेरिएट है वो है बांग्लादेश में, बांग्लादेश की कैपिटल ढाका, वहाँ पर। ओके, अब थोड़ा सा इतिहास देखें इसका। तो देखो 6 जून 1997 में क्या हुआ था, न्यू सब रीजनल ग्रुप, एक ग्रुप को बनाया गया, ठीक है, कहाँ पर, बैंकॉक में। उसका नाम पहले क्या था, BISTEC, हम लोग बिस्टेक बोल सकते हैं, बिम्स्टेक नहीं, बिस्टेक पहले इसका नाम था। यानी इसके अंदर कौन कौन था, Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic cooperation इसका नाम रखा गया था, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, थोड़े टाइम बाद 1997 22 दिसंबर की बात है, इसके अंदर म्यांमार को ऐड कर दिया गया, ठीक है। एक स्पेशल मिनिस्ट्रियल मीटिंग चल रही थी, उसमें फिर म्यांमार को ऐड कर दिया गया, म्यांमार को ऐड किया। अब म्यांमार को ऐड किया तो इसका नाम पड़ गया बिम्स्टेक, ठीक है, यानी Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand economic cooperation. अब इसका नाम बिम्स्टेक था, लेकिन उसके बाद भी आप देख पाओगे इसके अंदर सात नेशन है आज के टाइम पर। फिर क्या हुआ, 1998 में नेपाल भी इसका एक ऑब्जर्वर बन गया। फिर फरवरी 2004 में नेपाल और भूटान इसके फुल मेंबर बन गए, ठीक है। अब जब फुल मेंबर बन गए तो 31 जुलाई 2004 में इसका पूरा का पूरा नाम बदल दिया, क्योंकि बिम्स्टेक तो चलो सही है, अब यहाँ पे नेपाल और भूटान भी आ गए तो एन और बी कहाँ जाएगा, ठीक है। तो इन्होंने नाम बदल के क्या कर दिया इसका, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं पेज नंबर टेन पर। बोला गया है जो यंगर पीपल हैं आज के टाइम पर वो काफ़ी ज़्यादा रिस्क पर हैं इस सेकेंड वेव पर, क्योंकि कोविड का सेकेंड वेव देखने को मिला है और बहुत ही तेज़ी से जो है ये स्प्रेड हो रहा है। और यहाँ पर सभी लोगों को ध्यान रखना चाहिए। पहली बात तो जो चिल्ड्रंस हैं, यंग एडल्ट्स हैं, वो मोस्टली अनइन्फेक्टेड हैं, तो उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिस्क भी है। और अब तो स्कूल्स वगैरह भी ओपन हो चुके हैं, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा रिस्क भी बन जाता है इस सेकेंड वेव को लेकर। तो करना क्या होगा, सिर्फ एक काम, अपनी आपकी प्रोटेक्शन करनी पड़ेगी। अपने आप की प्रोटेक्शन कर लोगे तो सारा काम ऐसे ही यहाँ पर हो जाने वाला है। ना उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल आप देख पाओगे, एक अपडेशन है, जो केरी हैं वो विजिट करने वाले हैं न्यू दिल्ली इस महीने। केरी कौन है? American special presidential envoy for climate. अब यहाँ पे क्लाइमेट के ऊपर बातचीत करेंगे। जॉन केरी विजिट करने वाले न्यू दिल्ली, ढाका, अबू धाबी जाएंगे लगभग एक अप्रैल से नौ अप्रैल तक। ओके, तो एक छोटा सा अपडेशन दिया गया है, देखेंगे जब आएंगे जाएंगे तो फिर और भी बहुत सारे डेवलपमेंट्स और भी बहुत सारी बातें होने वाली हैं। नाउ पेज नंबर 11 पर आप लोग आओगे, यहाँ पर आप देख पाओगे पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट है और 12 में भी पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट है। नाउ पेज नंबर 13 पे बात करेंगे, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो सबसे पहला आप आर्टिकल यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जो बाइडन ने अलाउ कर दिया है, जो एच वन बी वीज़ा पे बैन लगा दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने, अब उसको एक्सपायर करने का टाइम आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे उसको एक्सपायर किया जाएगा। ट्रंप ने जो है बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे पिछले साल अमेरिका के अंदर जो जॉब्स है उनको प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करने के लिए, जो एच वन बी वीज़ा है उसको बैन कर दिया था, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो व्हाइट हाउस है उन्होंने अलाउ किया, जो ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर साल दो हज़ार बीस में एच वन बी वीज़ा के ऊपर बैन लगाया गया था, अब क्या होगा, उसको एक्सपायर करा जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो उसको एक्सपायर कर, कर दिया गया एक तरीके से मार्च इकतीस को। नाउ यहाँ पे एच वन बी वीज़ा क्या है पहले इसको पढ़ते हैं, तब और ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एच वन बी वीज़ा एक नॉन इमिग्रेंट वीज़ा है। ये क्या करेगा, जो यूएस कंपनी है, ठीक है, क्या होगा, यूएस कंपनीज एम्प्लॉय करेंगी फॉरेन वर्कर्स को। मान लो यूएस के अंदर कोई कंपनी है, वो क्या करेगी, उसको कोई काम करने के लिए चाहिए होगा, ठीक है, एम्प्लॉय चाहिए होगा, तो वो क्या करेगी, इंडिया से चाइना से वो अपने एम्प्लॉय को ले सकती है, ठीक है। यानी इंडिया वाले जाकर एच वन बी वीज़ा पर यूएस के अंदर वर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख पाओगे क्या होता है, ये अलाउ करता है यूएस कंपनी को कि वो एम्प्लॉय करें फॉरेन वर्कर्स को एक स्पेशल ऑक्यूपेशन के अंदर, जिसमें कि आप कह सकते हो थियोरिटिकल या फिर टेक्निकल वर्क हो, टेक्निकल एक्सपर्टीज हो, तो उस एरिया में यहाँ पे वर्क करने के लिए मिलता है। जो टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं वो डिपेंड होती हैं, लगभग दसियों हज़ार लोगों को एम्प्लॉय करती हैं, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती हैं। और लगभग हर कंट्री से देख पाओगे, जैसे कि इंडिया हो गया, चाइना हो गया, यहाँ सभी से ये वर्कर्स जाते हैं। तो वो कौन से वीज़ा पे जाते हैं, एच वन बी वीज़ा पे। नाउ इसको बैन कर दिया गया था डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा 2020 में। इनके द्वारा बोला गया अमेरिका के अंदर जो जॉब्स हैं वो अमेरिकन लोगों के लिए प्रोटेक्ट करने के लिए इसको बैन किया जा रहा है। नाउ अब इसको एक्सपायर कर, जो बैन किया गया था उसकी जो बैनिंग है उसको एक्सपायर किया जा रहा है यहाँ पर। ओके, और ये सब कब अनाउंस किया गया आप लोगों को मालूम होगा, जो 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 बाइडन है उन्होंने अभी अमेरिका के लिए जो है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए एक अमाउंट भी डिक्लेयर किया था। कल मैंने आपको बताया था लगभग टू ट्रिलियन डॉलर का यहाँ पर इन्होंने डिसाइड किया कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करा जाएगा अमेरिका के अंदर। ऑब्वियस सी बात है, हम वर्ल्ड सेक्शन पढ़ रहे हैं तो बाहर की कंट्री के बारे में ही पढ़ रहेंगे। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है म्यांमार के बारे में। तो जो सू की हैं ये म्यांमार के डिपोज्ड लीडर हैं, यानी कि जो म्यांमार के अंदर आज के टाइम पर प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, म्यांमार के अंदर जो मिलिट्री रूल चल रहा है, मिलिट्री के कब्जे में है पूरा का पूरा म्यांमार। इससे पहले एक पॉलिटिकल पार्टी के कब्जे में हुआ करता था, उसकी लीडर हुआ करती थी सू की, लेकिन यहाँ पे कह सकते हो आप इनको भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं। ठीक है, लगभग एक फरवरी से ही इनको डिटेन कर रखा था, कस्टडी में ले रखा था और बोला गया था कि इन्होंने बहुत सारे प्रोटोकॉल्स यानी कोरोना वायरस के प्रोटोकॉल्स को वायलेट किया है। ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारी घूसखोरी वगैरह करी है, घूस खाया है, तो इस तरीके की यहाँ पर ये सारी चीज़ स्टेटमेंट दी गई थी। और यहाँ पे आप देख सकते हो उसके बाद जो है मिलिट्री ने पूरी तरह से कब्जा कर लिया है म्यांमार के ऊपर। कब? एक फरवरी को। और यहाँ पर अभी वो सारी चीज़ें चल रही रही हैं। म्यांमार के अंदर जो इशू एज यूजुअल चल रहे हैं वो यहाँ पर आप देख पाओगे लगातार वैसी जारी की जारी हैं। नाउ पेज नंबर 14 के ऊपर आएंगे, दैट इज बिजनेस सेक्शन. देखेंगे इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल को। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई है, सॉरी यहाँ पर जीएसटी काउंसिल की मीटिंग नहीं हुई है। यहाँ पर क्या बोला गया है कि देखो अगर कोई भी रिफॉर्म्स चाहिए या फिर किसी चीज़ के रेट में बदलाव चाहिए, जो भी गुड्स एंड सर्विस टैक्स के अंडर में आता है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, अब आपको करना पड़ेगा वेट। चाहे वो आज के टाइम पर देखें हाई फ्यूल यानी कि जो हाई फ्यूल टैक्सेस हो रहे हैं, टैक्स वगैरह जो पेट्रोल वगैरह वो काफ़ी ज़्यादा है, अगर इन सब के ऊपर रिफॉर्म्स वगैरह बदलाव चाहिए, कोई भी डिसीजन चाहिए तो वेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो जीएसटी की काउंसिल की मीटिंग होने वाली है ये कब होगी, ये होगी मई या फिर जून के एंड में। ठीक है, मई और जून के एंड में जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होगी। ठीक है, उससे पहले यहाँ पे कोई मीटिंग नहीं होगी। देन तभी जो है यहाँ पर डिसाइड कर पाएंगे, तभी यहाँ पर जो भी बातचीत होगी, तभी यहाँ पर कोई भी बदलाव आ सकता है। फिलहाल उससे पहले जो रेट्स चल रहे हैं, जो भी यहाँ पर जैसा भी चल रहा है वैसा चलता रहेगा। ओके, क्योंकि अभी आप लोगों को मालूम है बहुत सारे असेंबली इलेक्शंस चल रहे हैं। ठीक है, पांच स्टेट्स में लगभग यहाँ पर असेंबली इलेक्शन चल रहे हैं, तो फिर उसकी इलेक्शन वगैरह के बाद ही जो है ये सारे काम हो पाएंगे। नाउ यहाँ पे जीएसटी काउंसिल क्या है इसके बारे में भी पढ़ लेते हैं। ठीक है, क्लियर हो जाएगा ये भी। तो जीएसटी काउंसिल के बारे में कहाँ पर मेंशन है, आर्टिकल 279 ए के अंदर ये जीएसटी काउंसिल के बारे में आपको देखने को मिलेगा। इसको फॉर्म किया प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है, और एडमिनिस्टर और गवर्न करा जाता है। अगर हम बात करें इसके मेन चेयरमैन कौन है, जीएसटी के चेयरमैन वो होती हैं यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है, होती हैं मतलब इस वजह से निकला है कि <laughs> जो आज के टाइम पर वो फीमेल हैं, ठीक है, मतलब कोई भी हो सकता है, फीमेल फीमेल हो मेल हो। तो जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो चेयरमैन है, चेयरमैन बनते हैं इसके जीएसटी काउंसिल के। ओके, यहाँ पे आपको इस चीज़ के बारे में ध्यान देना है। और इसको फॉर्म कब करा गया था, वो सॉरी किस में आर्टिकल 279 के अंदर फॉर्म किया गया है, इसको आपको ध्यान रखना है। और इसको फॉर्म प्रेसिडेंट ने किया है ताकि जो जीएसटीज़ वगैरह हैं उसको अच्छे से एडमिनिस्टर कर सकें, ठीक है, उस, उसकी अच्छे से देखभाल कर सकें। नाउ यहाँ पे आप देख सकोगे जो डिसीजन वगैरह है यहाँ पे लिया जाता है लगभग थ्री फोर्थ मेजोरिटी से, ठीक है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको ये ध्यान रखना है कि ये कौन से आर्टिकल के अंडर में आता है। और उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल, ये वाला बात करी गई है जो मार्च का ट्रेड डेफिसिट है भारत का, वो ट्रेड डेफिसिट बढ़ चुका है, लगभग 14.11 बिलियन डॉलर का हो चुका है। तो ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है, ये मतलब ये मत सोचो कि व्यापार बढ़ चुका है, व्यापार कम हुआ है। इंडिया का जो ट्रेड डेफिसिट है वो गुड्स में अगर हम देखें तो वो बढ़ चुका है लगभग, पहले ये 9.98 बिलियन डॉलर्स का था पिछले साल, लेकिन अब यहाँ पर अगर हम देखें अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। बेसिकली ट्रेड डेफिसिट क्या होता है? ट्रेड डेफिसिट ये होता है, मान लो कि एक तरफ हम लोग इंपोर्ट करते हैं, व्यापार में क्या करते हैं, एक तरफ हम लोग इंपोर्ट करते हैं, दूसरी तरफ हम लोग क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। मान लो इंपोर्ट हमने कर लिया है ज़्यादा, ठीक है, इंपोर्ट करा हमने, मान लो यूएसए से, कोई भी कंट्री हो सकती है, उससे हमने इंपोर्ट कर लिया है ज़्यादा और उसको एक्सपोर्ट किया है कम। इस कंडीशन को बोलते हैं ट्रेड डेफिसिट। यानी कि इंपोर्ट तो हमने खूब भर के कर लिया, सामान मंगा लिया, हमारी कंट्री का पैसा भी गया, हमने एक्सपोर्ट नहीं किया। एक्सपोर्ट हम लोगों ने बहुत कम किया है, मतलब कि हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग भी कम हुई होगी। अब एक्सपोर्ट कम किया है, हमारे पास पैसा भी नहीं आएगा, एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे, ज़्यादा हम लोग कमाएंगे, ठीक है, ज़्यादा फॉरेन करेंसी भी आएगी हमारे पास। लेकिन ये सारी चीज़ें होनी है। अब यहाँ पर ये चीज़ें घटती हुई नजर आई, यानी कि हमने इंपोर्टिंग ज़्यादा कर ली है, एक्सपोर्टिंग कम करी है, दैट इज़ वाई हम लोग चले गए हैं ट्रेड डेफिसिट के अंदर और ये ट्रेड डेफिसिट बढ़ता हुआ नज़र आया है। तो यहाँ पर ये फंडा था। नाउ चलते हैं हमने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ। तो यहाँ पर वैसे भी हमने आज जल्दी से वीडियो को ख़त्म किया है क्योंकि यहाँ पर मैं ज़रा आउट ऑफ टाउन हूँ, तो इंटरनेट का काफ़ी ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, ठीक है। तो चलो देखते हैं, मैं घर पर होता तो फिर वाईफाई से हम लोग अपलोड कर देते जल्दी जल्दी से, लेकिन अभी यहाँ पर जो है फ़ोन से अपलोड करना पड़ेगा पूरे वीडियो को, ठीक है। देखेंगे कब तक अपलोड हो पाएगा, और इसी वजह से थोड़ा सा लेट भी चल रहा है क्योंकि यहाँ पर मैं बाहर आया हुआ हूँ, ठीक है, अपने होम टाउन से। तो यहाँ पर अगर हम बात करें एडिटोरियल सेक्शन की, तो एडिटोरियल सेक्शन को हम लोग यहाँ पर आप देख पाओगे दो एडिटोरियल बेसिकली इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ, थोड़ा सा डिटेल में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, इस वाले का भी मैं आइडिया दे दूंगा। हालांकि जो दो एडिटोरियल इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं बनेंगे, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। और यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट है उसके बारे में आप सभी लोगों को मालूम है क्योंकि मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। देखो सबसे पहला एडिटोरियल तो कुछ भी खास नहीं है इसके अंदर, ठीक है, और कुछ भी यहाँ पर आप कह सकते हो आपको सिर्फ एक आइडिया रखना है। क्या बोला गया यहाँ पर, अभी मैंने जो आपको बताया स्टार्टिंग पेज पे हमने पढ़ा था कि गवर्नमेंट ने कल क्या करा था, अपनी जो स्कीम्स लेकर आई थी, जो गवर्नमेंट के पास स्कीम्स हैं, ठीक है, स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं, उसके अंदर क्या करा था, जो भी इंटरेस्ट रेट था उसको कट डाउन कर दिया गया था। ये हमने कल डिस्कस किया था, ठीक है। आप यहाँ पर देख पाओगे वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। जो इंटरेस्ट रेट मैंने आपको पीपीएफ के बारे में बताया था अभी स्टार्टिंग में कि कौन कौन सी स्कीम्स हैं जो शॉर्ट सेविंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, पब्लिक प्रोविडेंट फंड हो गया, किसान विकास पत्र हो गया, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट हो गया, सीनियर सिटीजन स्कीम हो गया, ठीक है। इन सभी के ऊपर जो भी आपको इंटरेस्ट मिलता है, जो भी आप इसके अंदर इन्वेस्ट करते हो, वो सभी इंटरेस्ट क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए। वो जो इंटरेस्ट होता है सारा का सारा जो गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करवा रही है उसका रेट वो कट डाउन कर रही थी, यानी वो इंटरेस्ट आपको कम मिलेगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया था। लेकिन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अब क्या हुआ है कि ये बोला गया जो इंटरेस्ट रेट कट डाउन करने की बातचीत करी जा रही थी वो वापस से अब वहाँ पर यू टर्न ले लिया गया है, कोई इंटरेस्ट रेट कट डाउन वगैरह नहीं करा जाएगा, ठीक है। तो U turn on the drastic cut in small saving rates deferred the impact but revealed the intent, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे क्या बोला गया, जो ड्रास्टिक कट कर रहे थे हम लोग स्मॉल सेविंग्स पर, उस पर एक यू टर्न ले लिया गया है। बेसिकली आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ज़्यादा आपको रेट्स वगैरह के बारे में भी ध्यान नहीं रखना है कि हाँ यार ये रेट से ये रेट करा गया है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको एक छोटा सा आइडिया रखना है कि यहाँ यहाँ पर ये कट डाउन किया जा रहा था, नाउ वापस से रिकवर किया गया है। नेक्स्ट आर्टिकल के अंदर बातचीत करी गई है प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के बारे में, ठीक है, पूरे उसी के बारे में चर्चा करी गई है, तो आपको इसके बारे में पढ़ना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ आपको, तो यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा, क्योंकि हम लोग मोबाइल से अपलोड करने वाले हैं आज, तो फिर या प्रॉब्लम्स क्रिएट होने वाली है, तो वीडियो इस वजह से मैंने छोटा भी रखा है। तो यहाँ पर फ़िलहाल तो अभी के लिए मैं आपको प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बारे में पढ़ा देता हूँ, फिर उसके बाद एडिटोरियल में क्या बोला जा रहा है इसको मैं कल कवर कर दूंगा या फिर नेक्स्ट डे का कवर कर दूंगा, ठीक है। हम लोग कवर सारे चीज़ें कर लेंगे, डोंट वरी, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट नहीं होगी, क्योंकि जितने भी हमारे पेंडिंग एडिटोरियल्स थे उन सभी को हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। ओके, तो उसकी कोई टेंशन मत लो। नेक्स्ट आर्टिकल प्रॉब्लम ये है ना कि फिर जो है वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो फिर अपलोड नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा एम बी इसके क्रिएट हो जाते हैं इस तरीके से। नाउ यहाँ पे प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट क्या होता है, चलो यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले की पॉइंट्स जानेंगे, आपको इस एक्ट के बारे में पता चल जाएगा तो आप वैसे ही सारा का सारा मामला समझ जाओगे। देखो सबसे पहली बात यहाँ पर इस एक्ट के अंदर क्या बोला जाता है, पर्पस इस एक्ट का ये है, इस एक्ट का जो सेक्शन थ्री है वो बैन करता है कि आपको कोई भी जो वर्शिप प्लेसेस हैं उनका कन्वर्जन नहीं करना है, ठीक है। मान लो कोई भी कोई भी आ, मंदिर हो गया उसका मस्जिद नहीं बनाना, मस्जिद हो गया उसका मंदिर नहीं करना, ठीक है, किसी भी वर्शिप प्लेस को कन्वर्ट नहीं करना, ठीक है। तो ये जो एक्ट है प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट, उसका सेक्शन थ्री यहाँ पर ये बोलता है कि ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो बैन करती हैं, यहाँ पर किसी को भी कोई भी चीज़ को आप कह सकते हो कन्वर्ट नहीं करना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि इसमें ये भी बोला गया था एक्सेप्ट कौन सा, एक्सेप्ट बाबरी मस्जिद वाला केस, ठीक है। तो यहाँ पर एक वो चीज़ अलग है, इसके अंदर वो इंक्लूड नहीं करी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस चीज़ के बारे में ध्यान रखना है। नाउ यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये आ ही गया पॉइंट नीचे, एग्जेम्पशन भी है इसमें, यानी कि कौन सा केस नहीं है इसके अंदर, वो है डिस्प्यूट जो कि अयोध्या को लेकर होता है, ठीक है। अयोध्या वाला डिस्प्यूट जो था अभी फ़िलहाल वो पूरा का पूरा रिजॉल्व हो चुका है। तो इसके यहाँ पर एक बहुत बड़ा डिस्प्यूट है, तो इस एक्ट को आप कह सकते हो ये बाहर निकाल रखा है इस एक्ट से, ठीक है। ये इसके अंदर इंक्लूड नहीं है, ये इकलौता डिस्प्यूट उसके अंदर इंक्लूड नहीं है। लेकिन इसके अंदर जो ये एक्ट है, यानी कन्वर्जन कर रहे हैं हम लोग किसी भी, आप कह सकते हो रिलीजियस स्ट्रक्चर का, किसी भी रिलीजियस स्ट्रक्चर का आप कन्वर्जन नहीं कर सकते, लेकिन उसके अंदर ये वाला अयोध्या डिस्प्यूट नहीं है। उसके साथ साथ और क्या चीज़ें नहीं है, उसके साथ साथ जो भी एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स, जो भी आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, ठीक है, आप कह सकते हो आर्कियोलॉजिकल साइट्स और ये इसके अंदर कवर करी जाती हैं। Archaeological site and remains act है हमारे पास 1958 का, जो भी मॉन्यूमेंट, जो भी आर्कियोलॉजिकल साइट इस एक्ट के अंदर कवर करी जाती हैं वो भी इसके अंदर से एक्सेप्ट करी गई हैं, वो भी एग्जेम्प्ट करी गई हैं, उनको अभी यहाँ पर इसके अंदर इंक्लूजन नहीं दिया गया है। अब याद रखना इसके अंदर पेनल्टी भी है। सेक्शन सिक्स के अंदर पेनल्टी बता रखी है कि अगर यहाँ पर आप लोग इस तरीके से फॉलो करके नहीं चलोगे, तीन साल का इम्प्रिजनमेंट इम्प्रिजनमेंट मिलेगा, ठीक है, सज़ा होगी, फ़ाइन होगा अगर आप यहाँ पर सही से चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं करोगे इस लॉ के मुताबिक। तो आप लोग देख सकते हो ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बारे में। अब बेसिकली हुआ क्या था, ये न्यूज़ के अंदर क्यों है, क्योंकि हम लोग दो तीन बार देख चुके हैं। अभी हमने हाल ही में इस आर्टिकल को पूरा का पूरा कवर किया था, ठीक है, आप लोगों को मालूम होगा मैंने कवर किया था प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का, इसका थंबनेल भी लगा रखा था, आपको मालूम होगा, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट और एक तरफ जो है बाबरी मस्जिद का जो है थंबनेल लगा रखा था, ठीक है, वहाँ पर हमने इसको डिस्कस भी किया था। नाउ यहाँ पे क्या है बेसिकली ये न्यूज़ के अंदर क्यों है, देखो हुआ क्या है, ये बोला गया कि देखो जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटीशन चार्ज किया गया, पिटीशन में, और उस पिटीशन के अंदर ये बोला गया देखो कि जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में ये पिटीशन चार्ज करा गया और बोला गया कि देखो जो हिंदू टेम्पल्स हैं, यानी जो अयोध्या वाला वर्डिक्ट को लेकर बातचीत करी गई कि इससे क्या होता है कि जो ये एक्ट है, यानी कि ये वाला प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट है, ये कहीं ना कहीं गलत तरीके से वर्क कर रहा है, ठीक है। और इसमें आपको ध्यान रखना है, इस एक्ट के अंदर एक चीज़ और है जो कि हम लोग कवर करना भूल गए मेरे ख्याल से, वो मुझे अभी ध्यान आ गया, वो यह है कि देखो कोई भी जो रिलीजियस स्ट्रक्चर है फिफ्टींथ अगस्त 1947 के बाद से, यानी जब से एग्जिस्ट करता हो, ठीक है, तब यहाँ पे एग्जिस्ट करता हो, तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो जो भी स्ट्रक्चर्स हैं वो आप कह सकते हो कन्वर्ट नहीं करे जाएंगे, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे आपको सिर्फ एक छोटी सी बात ध्यान रखनी है कि फिफ्टींथ अगस्त 1947 के बाद से क्या होगा, किसी भी रिलीजियस स्ट्रक्चर का कन्वर्जन नहीं होगा, उसको कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, ऐसा इस एक्ट के अंदर बताया गया है, ठीक है। लेकिन उसके बाद आप देख पाओगे कि ये जो है बाबरी मस्जिद वाला और ये अयोध्या वाला डिस्प्यूट हो गया था, तो उसी को लेकर लोगों ने पिटीशन डाला, लोग बोला कि हाँ भाई ये थोड़ा सा एक्ट जो है आपका गलत वर्क कर रहा है। फिर क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ भेज दिया सेंटर को, सेंटर ने क्या कर, सेंटर को बोल दिया कि आप बताओ क्या करना चाहिए इस चीज़ के ऊपर। तो बेसिकली ज़्यादातर आर्टिकल्स जो भी पब्लिश हो रहे हैं उसके अंदर ये बोला गया है ऑथर के द्वारा कि सुप्रीम कोर्ट को जब पता है ये सारे लॉज अच्छे तरीके से बने हुए हैं, अयोध्या वर्डिक्ट को अलग रख रखा है इसके अंदर से, तो फिर आपने उसको खारिज क्यों नहीं किया, आपने सेंटर को क्यों भेजा, जो भी पिटीशन उसको खारिज करो, ख़त्म करो, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स आज के टाइम पर क्रिएट हो रही हैं।
Now place of worship act के बारे में जान लेना अच्छे से। इसको मैं जो आर्टिकल इसको थोड़ा सा और इलोबरेट कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, पता नहीं अपलोड हो पाएगा नहीं हो पाएगा मोबाइल डेटा से, क्योंकि जो ये वीडियो है ना स्क्रीन रिकॉर्डिंग है ये जीबी में पहुँच जाता है। <laughs> तो चलो अभी यहाँ पर ख़त्म करते हैं फिलहाल, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और यहाँ पर यही आर्टिकल बचेगा जिसको हम लोग थोड़ा सा और डिस्क्राइब कर लेंगे, डोंट वरी, कवर मैं सारी चीज़ें करूँगा, कुछ भी आपका यहाँ पर नहीं छूटने वाला। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day.